सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले मिलते रहे।
92 नंबर के वीडियो में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो होने वाला है details about clamping fixture. VMC HMC programming का जो क्लास है उसका ये टेंथ नंबर का वीडियो है, ओके। और प्लेलिस्ट जो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने कुछ वीडियोस मिस किए हैं डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से आप प्लेलिस्ट निकाल करके वीडियोस देख सकते हैं। तो जैसे कि हमारा फर्स्ट टॉपिक था मशीन ऑपरेटिंग, तो उसके लगभग दस वीडियोस जो CNC machine के जो बेसिक्स बेसिक्स होते हैं, कंसेप्ट होते हैं उसके बारे में, और बाद में मशीन ऑपरेटिंग के बारे में, ये सारे वीडियोस दस वीडियोस में मैंने कवर कर दिया हूँ। प्रोग्राम एडिटिंग वगैरह जो बचा है वो मैं जब प्रोग्रामिंग आपको सिखाऊंगा उसी वक्त आपको यहाँ पे वीडियोस अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो इसके बाद में इसके बाद में ये सारे कंपोनेंट्स हमें सीखना है। फर्स्ट हो गया मशीन ऑपरेटिंग, ये इसके लगभग ऑल सभी वीडियोज़ मैंने बना दिए हैं। बाद में है आपका फिक्सचर, मतलब फिक्सचर किस तरीके से होते हैं, ओके। बाद में है टूलिंग, उसमें आता है कटिंग टूल और टूल होल्डर्स, और जो पैरामीटर लगते हैं टूल का जो मटेरियल लगता है वो भी। तो ये ये टॉपिक बहुत ब्रॉड टॉपिक है, ओके। इससे इस, इस पे जितने वीडियोस बना उतने कम ही होंगे, लेकिन मैं समराइज़ करूंगा पाँच दस वीडियो में ताकि आपको पूरा कंप्लीट नॉलेज टूलिंग का आ जाए। बाद में है ड्राइंग, तो इंजीनियरिंग ड्राइंग अगर आपको नहीं पता है तो मैं यहाँ पे बेसिक्स वीडियो यहाँ पे अपलोड कर दूंगा, ओके। बाद में आता है वर्क पीस मटेरियल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मशीनिंग में वर्क पीस का मटेरियल देख के प्रोग्रामिंग और पैरामीटर और बाद में जो आपका टूलिंग है उसका सिलेक्शन होता है, तो वर्क पीस मटेरियल भी हम आगे जाके कवर करेंगे। बाद में है CNC programming, तो CNC programming तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पे अपलोड कर दूंगा वीडियो, लेकिन सीरीज़ में सबसे पहले ये चार टॉपिक समझ लेते हैं कुछ वीडियोस में, बाद में प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे ताकि आपको ये सब नॉलेज आने के बाद प्रोग्रामिंग आसानी से इजीली आ जाएगा। शुरू करते हैं आज के टॉपिक को, ठीक है। तो फंक्शन ऑफ फिक्सचर, फिक्सचर का फंक्शन अगर मैं बात करूँ तो फिक्सचर का फंक्शन सिंपल है, to locate the part. Locate मतलब अगर आपका मशीन है, ओके, मैं ये टॉप टॉप व्यू दिखा रहा हूँ, ओके, ये मशीन का टॉप व्यू है, ओके। तो ये आपका स्पिंडल है टॉप व्यू में, ओके, और यहाँ पे बेड है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा पार्ट है। तो इस पार्ट को लोकेट करने के लिए कोई ना कोई डिवाइस चाहिए, ओके, उसे कहते हैं क्लैंपिंग Clamping Fixture, जो कि लोकेट भी करता है और मशीन के अंदर पार्ट को फिक्स भी करता है। अब यहाँ पे आपने लोकेट कर दिया किसी लोकेटिंग पिन से, ओके, और बाद में यहाँ पे यहाँ पे क्लैम्प डाल दिए आपने, ओके, तो इस क्लैम्प से वो फिक्स हो गया, ठीक है। और लोकेशन के लिए हमेशा सर्कुलर पिन और डायमंड पिन का यूज़ करते हैं, ठीक है। सर्कुलर मतलब एक साइड में सर्कुलर होती है, दूसरे साइड में कुछ इस डायमंड शेप की होती है, ताकि वो निकालने में आसानी हो, ठीक है। तो मैं उसका भी एक फ़ोटो दिखा के आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा आगे। तो सिंपल डेफिनेशन है to locate the part and fix it in machine, okay. तो दो ही चीज़ें हैं, आपका जो फिक्सचर है उसका काम सिंपल है, जो पार्ट है उसे लोकेट करना है, हिलने नहीं देना है, ओके। बाद में जो आपका फिक्सचर है वो पार्ट को फिक्स करता है। तो जो फंक्शन है फिक्सर का वो है लोकेट द पार्ट, मतलब प्रॉपरली मशीन में पार्ट को लोकेशन करना है, लोकेट करना है। मतलब हर बार, मतलब हंड्रेड बार में अगर दो अलग अलग पार्ट लगाऊँ, हंड्रेड बार अगर हम अलग अलग पार्ट लगाए तो उसी जो पोजीशन पे है, मतलब with in ten micron twenty micron की एक्यूरेसी में पार्ट मशीन पे बैठना चाहिए, तभी जाके आपका एक्यूरेसी अच्छा आएगा। क्योंकि अगर फिक्सर का एक्यूरेसी अच्छा नहीं है तो आपके पोजीशंस फायर होंगे, ओके। और अकॉर्डिंग टू ड्राइंग उसका जो ग्रिड है वो शिफ्ट होगा, ठीक है। तो ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बाद में फिक्स, तो उस जॉब को फिक्स करना है। अब कितना फिक्स करना है वो डिपेंड करता है आपके कटिंग फोर्सेस के ऊपर। जैसे टूलिंग, जिस तरीके से टूल्स आप उस पर चलाएंगे, अगर फास्ट टूल चलाएंगे फीड के साथ तो उसमें वाइब्रेशंस आएंगे, ओके। और अगर वाइब्रेशंस आएंगे तो उन वाइब्रेशंस को रेजिस्ट करने के लिए आपको अच्छा क्लैंपिंग सिस्टम चाहिए, ओके। तो क्लैंपिंग सिस्टम में फिक्सिंग के लिए ये तीन चार टाइप है। जैसे है मैकेनिकल टाइप, जिसमें स्ट्रैप क्लैंप आता है, बाद में टॉगल क्लैंप आता है, तो मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा फोटोज़ पे। बाद में आता है न्यूमेटिक टाइप, मतलब न्यूमेटिकली जो सिलेंडर होते हैं, न्यूमेटिक सिलेंडर, उससे क्लैंप होता है, उसका कुछ प्रेशर रहता है सात बार आठ बार। बाद में आता है हाइड्रोलिक टाइप। हाइड्रोलिक टाइप में हाइड्रोलिक ऑयल का यूज़ किया जाता है क्लैंपिंग करने के लिए, ठीक है। तो ये सब है। इसमें ये स्ट्रैप क्लैम्प, टॉगल क्लैम्प और जो वॉइस आते हैं मशीन वॉइस, वो भी आते हैं मैकेनिकल में, ठीक है। तो मैं आपको अभी कुछ इमेजेस बताऊंगा इसके बारे में, तो इसके बारे में आपको थोड़ा और डिटेल जानकारी मिल जाएगी। ओके, तो मैं कुछ इमेजेस के थ्रू आपको यहाँ पे सब ये सभी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो है आपका मैकेनिकल टाइप में strap clamp type fixture, okay. जो भी आपका पार्ट होता है उसके ऊपर आप फोर फोर एंड पे, मतलब फोर जगह पे आपको स्ट्रैप क्लैम्प लगाना है, या मतलब लेफ्ट लेफ्ट और राइट साइड में आपको एक एक क्लैम्प है, चार क्लैम्प आप लगा सकते हैं। एडिशनली भी अगर पार्ट बड़ा है बहुत ज़्यादा तो आप उसमें एडिशनली स्ट्रैप क्लैम्प लगा सकते हैं। तो ये सिंगल स्ट्रैप क्लैम्प है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, ओके। यहाँ पे ये क्लैंप है और यहाँ पे जो ये एलन बोल्ट है, यहाँ पे इसको आपको टाइट करना है, ठीक है। ये आपका वर्क पीस है, ये जो रेक्टेंगुलर टाइप है, तो जिस साइड में रेस्टिंग, यहाँ पे रेस्टिंग है तो उसके अगेंस्ट, मतलब उस रेस्टिंग के अगेंस्ट ही आपको क्लैंप लगाना है, तब जाके आपका जो वाइब्रेशन है वो जब कटिंग फोसेट डेवलप होंगे तो उसे रेजिस्ट करने के लिए आप आपका जो फिक्सर है प्रॉपरली रेजिस्ट कर पाएगा। अगर आपका जो रेस्टिंग है उसके जस्ट ऊपर आपका क्लैंप है, ओके, नहीं तो आप अगर दूसरे जगह रेस्टिंग करेंगे और तीसरे जगह क्लैंप करेंगे तो उसमें वाइब्रेशंस आते हैं, तो इस इसका आप ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्ट्रैप क्लैंप, ओके। बाद में अगर मैं बाद में अगर आपको मशीन वॉइस, ये है मशीन वॉइस, ये भी मैकेनिकल में ही आता है वॉइस, ओके। तो इसमें आपको सिर्फ ये जो एरिया है ये रेस्टिंग एरिया है, ये एरिया रेस्टिंग है, ओके। रेस्टिंग मतलब बॉटम रेस्टिंग ये है, ओके, ये साइड रेस्टिंग है। यहाँ पे आपको रेक्टेंगुलर और जो स्क्वायर टाइप के जॉब है वो आराम से आप यहाँ पे अलाइन मतलब क्लैम्प कर सकते हैं। और इसका अलाइनमेंट वन टाइम रहता है। मशीन का अलाइनमेंट इस प्लेट को करते हैं मशीन में, एक बार ये अलाइन हो गया प्रॉपरली कि उसके बाद जितने भी आपके जॉब्स हो वो आराम से वहाँ पे आप फिट करके मशीनिंग कर सकते हैं, ओके। लेकिन आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, अगर टॉप मिलिंग करना है तो हमेशा जॉब इसके ऊपर ही होना चाहिए, नहीं तो ये वॉइस कट जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो बारीकियाँ है वो मशीन पे ही समझाई जा सकती है। मैं यहाँ पे आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, ओके। तो जब आप मशीन पे जाएंगे तो आपको ये सब कुछ अपनी कंपनी में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मशीन मशीन वॉइस। बाद में अगर मैं आपको लोके, लोकेशन की बात करूँ, मैं आपको लोकेशन का बाद में समझाता हूँ, ठीक है। तो ये ये कुछ इस तरीके से है स्ट्रैप क्लैम्प, एक दो तीन और चार, चार स्ट्रैप क्लैम्प लगाए हैं और इसके जस्ट नीचे इसका रेस्टिंग पैड होगा, तो वो इसका ध्यान आपको रखना है, ठीक है। ये हो गया। बाद में ये हो गया आपका टॉगल क्लैम्प, ये इसको बोलते हैं टॉगल क्लैम्प, जो हाथ से टॉगल करते हैं और यहाँ पे इसे क्लैम्प करते हैं, ठीक है। तो ये मैकेनिकल टाइप में टॉगल क्लैम्प आता है, ठीक है। तो ये टॉगल क्लैम्प हो गया, ओके। बाद में आपका न्यूमेटिक, अगर आपकी कटिंग फोर्स ज़्यादा नहीं है फिक्सचर में तो न्यूमेटिक क्लैम्प भी यूज़ होता है। मतलब इसमें क्या होता है, जो आपका क्लैंपिंग, जो मैकेनिकली क्लैंपिंग करते हैं उसमें आपको टाइम जाता है, ठीक है, उसमें एफर्ट भी ज़्यादा लगते हैं मैकेनिकल क्लैम्प्स में। लेकिन न्यूमेटिक और हाइड्रोलिक में आपको बस एक बटन प्रेस करना होता है, उसके बाद में जो ये जो पाइप्स है इसके थ्रू क्लैंप एक्टिवेट होते हैं, न्यूमेटिक सिलेंडर्स उसे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। और ये क्लैम्प ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्लैम्प हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से न्यूमेटिक क्लैंपिंग काम करता है कुछ पाँच से दस बार प्रेशर के बीच में। लेकिन कटिंग फोर्सेस अगर आपके ज़्यादा नहीं है तो ही आपको इसे न्यूमेटिक को यूज़ करना है, अदरवाइज़ ये काम में नहीं आता है, ठीक है। नहीं तो आप इसे यूज़ करेंगे और आपके अगर कटिंग फोर्सेस ज़्यादा है तो आपको वाइब्रेशन देखने को मिलेगा और आपकी जो एक्यूरेसी है वो प्रॉपर नहीं होगी, ठीक है। तो ये हो गया न्यूमेटिक सिलेंडर के बारे में जो यहाँ पे मैंने लिखा था। बाद में आता है हाइड्रोलिक सिलेंडर, ओके। तो हाइड्रोलिक सिलेंडर में आपको यहाँ पे जो पाइप्स है, ओके, ये जो पाइप्स दिख रहे हैं स्टील के, तो इसके थ्रू हाइड्रोलिक्स आते हैं और ये जो क्लैम्प्स वगैरह है ये एक्टिवेट होते हैं, ठीक है। और इसी के थ्रू पार्ट को क्लैम्प किया जाता है। अगर बहुत बड़े बड़े जो कास्टिंग्स रहते हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ में, जो इंजन के पार्ट्स वगैरह रहते हैं उनको बहुत ज़्यादा बेटर एक्यूरेसी चाहिए रहती है, तो ज़्यादा प्रिसीजन के लिए ज़्यादातर हाइड्रोलिक फिक्सचर्स ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसी फिक्सचर का इस्तेमाल ज़्यादा ज़्यादातर होता है। इस फिक्सचर में आपको सिर्फ बटन दबाना है और बाकी क्लैम्प्स ऑटोमेटिकली उसे क्लैम्प कर देंगे। और लोकेशन का काम आपको ही करना है। जब भी आप पार्ट मशीन में लोकेट करते हैं तो लोकेशन का मैं आपको बता देता हूँ। फिक्सिंग का तो मैंने आपको सारे सिस्टम बता दिए हैं, अभी लोकेशन का जो है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो ये है आपका लोकेशन के लिए, ओके। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं एक राउंड पिन है और एक एक डायमंड शेप है, यहाँ पे लिखा भी है डायमंड शेप और एक राउंड, ओके। जो अलाइनमेंट होता है आपका ये होता है डायगोनली, ओके। मतलब एक यहाँ पे होता है, सपोज ये एक पार्ट है फॉर एग्जांपल, तो एक यहाँ पे होता है और एक डायमंड पिन यहाँ पे होती है, ठीक है। तो ये एक में के अपोजिट रहते हैं हमेशा, याद रखिए। अगर आपके पास कोई फिक्सर है तो उसे जाके देखिए आप, तो आपको ये ये अपोजिट ही देखने को मिलेंगे एक में को, ओके। मतलब इस तरीके से नहीं होगा कि यहाँ पे पिन है और यहाँ पे पिन है, ठीक है। चार पिन रह सकती है कहीं कहीं पे जिनको ज़रूरत होती है, जैसे उनकी मर्जी डिज़ाइन करते हैं, लेकिन दो पिन पे ही आपका लोकेशन का काम हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये लोकेशन के लिए काम आता है। और इसका एक्यूरेसी जो होता है वो इतना रहना चाहिए कि आपका पार्ट हर बार, मतलब अगर आपने हज़ार पार्ट भी उस पर क्लैम्प किए हैं या लोकेट किए हैं तो वो उसकी एक्यूरेसी 20 से 40 माइक्रोन के बीच में आनी चाहिए। वो अगेन डिपेंड करता है आपके कंपोनेंट पे, आपका जो कंपोनेंट पे जो इसके होल्स रहते हैं, जो लोकेशन के लिए होल्स चाहिए, प्री मशीन्ड होल, तो उसकी भी एक्यूरेसी अच्छी रहनी चाहिए, तब जाके आपको कंसिस्टेंसी मिलेगी। तो ये ये तो था लोकेशन के लिए, ओके। तो इस इस प्रकार से मैंने सारे क्लैंपिंग सिस्टम आपको यहाँ पे समझा दिए। अगर आपके आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं कमेंट पे आंसर देने की सबको कोशिश करूँगा। और नेक्स्ट वीडियोस में हम टूलिंग, ड्राइंग ये सब चीज़ें देखेंगे और सबसे लास्ट में प्रोग्रामिंग। तो प्रोग्रामिंग का तो बहुत वास्ट सिलेबस है, बहुत बड़ा सिलेबस है, तो उसको भी एक एक वीडियोज़ में कवर करके फिनिश करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पे दोस्तों नए हैं तो जो सी एन सी के आपके ग्रुप्स होते हैं उसमें इन वीडियोस को सर्कुलेट कीजिए ताकि वो भी इसके बारे में जान सके। क्योंकि आप अगर एक मशीन शॉप में काम करते हैं तो आपके एक ग्रुप होता है, तो उस ग्रुप में आप उसे भेज सकते हैं क्योंकि उनका भी कुछ फ़ायदा हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में जो भी यहाँ पे मैं पढ़ाने की कोशिश करता हूँ वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you very much.